कामटी परिसर से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां दोपहिया वाहन से छेड़छाड़ करते हुए नागरिकों ने एक व्यक्ति को पकड़ लिया। उसे चोर समझकर उसकी जमकर धुनाई की और उसे पुलिस स्टेशन लेके गए। इससे पहले कि पुलिस मामला समझ पाती, जख्मी व्यक्ति जमीन पर ही गिर पड़ा। उपचार के लिए उसे अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इस घटना से कामटी परिसर में हड़कंप मचा हुआ है। मृतक वारिसपुरा कामटी निवासी मोहम्मद नासिर उर्फ गब्बर रमजान अंसारी उम्र 40 वर्ष बताया जा रहा है। बताया गया है कि शनिवार की शाम साढ़े पाँच बजे के दौरान नासिर फुटाना ओली चौक के समीप खड़े दुपहिया वाहन से छेड़खानी कर रहा था। लोगों को लगा कि वो वाहन चोरी करने आया है। नागरिकों ने उसे पकड़कर पीटना शुरू कर दिया। वहां मौजूद जिसे भी मौका मिला उसने उस पर हाथ साफ किया। उसे बुरी तरह पीटते देख कुछ नागरिकों ने बीच बचाव किया। पुलिस के हवाले करने का आश्वासन देने पर पिटाई करने वाले शांत हुए। नासिर को ओल्ड कामटी पुलिस स्टेशन ले जाया गया। पुलिस ने पूछताछ शुरू ही की थी कि नासिर बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा। उसे उपचार के लिए कामटी के उपजिला अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। नासिर वाकई में वाहन चोरी करने आया था या लोगों ने गलतफहमी में उसे चोर समझकर मार दिया, इसकी जांच की जा रही है। फिलहाल नासिर के खिलाफ कोई भी वाहन चोरी का मामला दर्ज होने की जानकारी नहीं मिली है। पुलिस सच्चाई का पता लगाने के लिए परिसर में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाल रही है। उसकी पिटाई करने वालों का भी पता लगाया जा रहा है। चाहे जो भी हो, इस तरह नागरिकों का कानून हाथ में लेना उचित नहीं है। चर्चा ये भी है कि नासिर दो दिनों से भूखा था, उसकी पत्नी गृहिणी है और तीन बच्चे भी है। इस घटना से पूरा परिवार गहरे सदमे में है। पुलिस ने आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर लिया है। आगे की जांच चल रही है। INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।